हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको फ्रंट नेक पर डोरी वाली पाइपिंग अंडर ग्राउंड कैसे लगाते हैं उसके बारे में बताऊंगी तो जहां पर यह मैंने कमीज की कटिंग कर ली है और मैंने यह नेक कप्ड़े पर लगा ली है जहां पर आप ऐसे पहले बुक्रम पर अटैच कर लीजें इसके बाद फ्रेंड आप ने ऐसे डोरी वाली पाइपिंग त्यार कर लेनी है रिय cater कपड़े एसे अपने डोरी वाली पाइपिंग पहले बना लेनी है उसके बाद हम इसको गले पर अ ऐसे चाग से आप ऐसे ऐसे बुक्रम को अंदर की तरफ करके ऐसे बुक्रम पर आपने लाईन लगा लिए निया है ऐसे सारी गुलाई पर आप ऐसे लाइन लगा लिए ऐसे जिए मैंने गुलाई पर ऐसे यह मार्किंग कर ली है ऐसे आप भी कर लिजिए इसके बाद हमने जो हमारी पाइपिंग है उसको ऐसे रखना है कि जो हमारी ज्योश सलाई है जे हमारी लाइन पर कि ऐसे आपने यह वाली प्लाइग और लाइन को अपसमें मिलाते हुए जहां से ऐसे ऐसे लिगा ते जाना है एसे फ्रेंज में इस पाइपिंग को ऐसे लाइन पर रखती जाओंगी और्पर लिगाती जाओंगी और फ्रेंज आपने यह एक साइडवा आपको पैर चाहिए कि ऐसा आप पैर बदल लें फिर ही आपकी पाइपिंग की फिनिशिंग आएगी प्रेंट जी मैंने पाइपिंग गले पर लगा दी है एक स्लाई से यह हमारी पाइपिंग लगए चुकी है अब फ्रेंड्स हमने इसको एस तरफ कर लेना है गले को और हमारी कमीज की सीधी साइड पर रखकर ऐसे हमने ऐसे सीधी साइड पर रख लेना है और कमीज का सेंटर और इस कपड़े का सेंटर करकर पहले में सेंटर में स्लाई लगा दूँगी सेंटर में लगाकर ची मैंने गले को गमीज के साथ अटैच कर लिया है और इसके बाद हमने जो पाइपेंग अटैच करने के लिए उसी इसलाई से हम उसको कुमीज के साथ अटैच कर देंगे गले को ऐसे जो स्लाई लगाई है उसी परियम दूसरी स्लाई लगा देंगे ऐसे मैंने बीच में से कपडा निकाल कर जहां पर शोटे-शोटे फट लगा लिये हैं ऐसे तो इसके बाद फ्रेंड्स आप आसे गले को ऐसे अंदर की तरफ हमारी जो बुक्रह में उसको फोल्ड कर देना है और जो हमारी पाइपæंग यहाफु उपर वाली साइड आजाये कि बाहर तो ये दिखे फ्रेंड्स हमारी पाइपपिंग एक स्लाई में ही लग चुकी है एंडर ग्राउंड पाइपिंग लग चुकी है, ऐसे, अब मैं एधर वाली साय्ट तर्पाई कर दूँगी, तो ऐसे हमारा गला घूप समूब ते यहार हो किरे है, एजे और हमारी पाइपिंग लग चुकी है, एक ही स्लाइब में यह हमारी कितनी फिनिशिंग के साथ पाइपिंग लगी है फ्रेंड अगर आपको यह मेरी वीडियो पसांद आई हो तो मेरे चैनल को सुस्क्राइब कर देना और मेरी वीडियो को भी शेयर कर देना थेंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो